स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में ऑनलाइन विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया। कक्षा आठवीं से दसवीं तक के लगभग सभी विद्यार्थियों ने पूरी गंभीरता से भागीदारी की। कुछ विद्यार्थियों ने पोस्टर बनाए तो कुछ ने स्लोगन द्वारा परिवार नियोजन का फायदा समझाया।
जनसंचेतना जगाने हेतु कुछ विद्यार्थियों ने ड्राइंग्स एवं पेंटिंग्स के माध्यम से जनसंख्या वृद्धि से निर्मित दुष्परिणामों की ओर सभी का ध्यान आकर्षण किया। 20 विद्यार्थियों ने ज्ञानवर्धक जानकारियों के साथ लेख लिखी और पीपीटी द्वारा अपनी बात समझाने का प्रयास किया। जनसंख्या वृद्धि से उत्पन्न गरीबी, दरिद्रता एवं बेरोजगारी जैसी विकट समस्याओं से कैसे निपटा जा सकता है, यह भी समझाने का विद्यार्थियों ने एक सार्थक प्रयास किया। देवम बुरहान, वैष्णवी मेंगर, उज्ज्वला बारापात्रे, कृतिका गुरातकर, पैजान राजुरकर, हिमांशी बनखेड़े, श्रेया पाचपुते, आस्था देशमुख, श्रेया बाबड़े, श्रेया वालके, उदयगिरी, वेदांती कोंगरी, ओम कलम्बे, अभिषेक राउत, जनक वैद एवं कनक राड़के के लेख सराहनीय रहे। उन्हें शीघ्र ही प्रमाण पत्र प्रदान कर सम्मानित किया जाएगा। स्कूल की कार्यकारी प्राचार्य वंदना यादव एवं गणित विभागाध्यक्ष वंदना बारापात्रे ने ऑनलाइन विश्व जनसंख्या दिवस को सफलतापूर्वक आयोजित करने में विशेष योगदान दिया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने सभी विद्यार्थी एवं पालकों का विशेष रूप से अभिनंदन करते हुए कहा कि भारत चीन के बाद सबसे बड़ी आबादी वाला दुनिया का दूसरा राष्ट्र है। जनसंख्या वृद्धि की तेज रफ्तार के आगे हमारी लगभग सभी उपलब्धियां बौनी साबित हो गई। जनसंख्या नियंत्रण करने में सरकार पूरी तरह नाकाम रही है। गुणवत्ता की कसौटी पर हमारी आबादी खरी साबित हो सकती थी यदि शिक्षा प्रणाली में सुधार किया गया होता। मानव संसाधन विकास मंत्रालय को भी कोई खास सफलता नहीं मिली। अनपढ़ लोगों की तरह पढ़े लिखे लोगों को भी रोजगार प्राप्त नहीं हो रहा है। स्किल डेवलपमेंट एक विकल्प है, किंतु इसकी अवहेलना हुई। गांव के विकास को भी प्राथमिकता देनी चाहिए। तकनीकी शिक्षा को महत्व प्रदान करनी चाहिए। दुनिया की सबसे बड़ी युवा आबादी भारत की है। युवा वर्ग को रोजगार प्रदान किया गया होता तो चित्र कुछ और ही होता।
विश्व जनसंख्या दिवस ऑनलाइन कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा आठवीं से दसवीं तक के लगभग सभी विद्यार्थियों ने जनसंख्या वृद्धि जैसे ज्वलंत विषय पर अपने अपने लेख स्कूल के साथ साझा किए। कुछ विद्यार्थियों ने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के द्वारा भी जनसंख्या वृद्धि और उसके दुष्परिणाम से आर्थिक एवं सामाजिक क्षेत्र में जो परेशानियाँ उत्पन्न हुई हैं, उसकी ओर ध्यान आकर्षित करने का सार्थक प्रयास किया है। कुछ विद्यार्थियों ने अपने स्लोगन के द्वारा और पोस्टर मेकिंग के द्वारा छोटा परिवार, सुखी परिवार यह संदेश समाज को दिया है। विश्व जनसंख्या दिवस के इस कार्यक्रम के अंतर्गत विद्यार्थियों ने जनसंख्या, गरीबी, दरिद्रता, बेरोजगारी की आपसी लिंकिंग को भी समझाने का प्रयास किया है कि क्यों गरीबी रेखा के नीचे आज भी हमारे देश में सत्ताईस करोड़ से अधिक लोग रहते हैं। सैंतालीस करोड़ से अधिक लोग रात में बगैर भोजन के भूखे सोने के लिए लाचार हैं। करोड़ों की संख्या में लोग बेघर हैं और फुटपाथ ही उनके लिए बसेरा है। तो ऐसी सिचुएशन में वाकई ये कहना।
BCN news के लिए सावनेर से किशोर ढुंडुले की रिपोर्ट।